Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे चूरा मटर और ये खाने में काफ़ी टेस्टी होता है और ख़ास करके ये सर्दियों में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है क्योंकि अभी मटर का सीज़न है। तो इस टाइम कई बार मैं इसको बना लेती हूँ। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा और बहुत ही कम टाइम में बन जाता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ को हम चूड़ा को भून लेंगे। तो ऐसे ही आपको खाली कढ़ाई में कुछ नहीं डालना है, बस चूड़ा को भून लेना है और ज़्यादा नहीं डालना है आपको। हाई फ्लेम पे इसको कंटिन्यू चलाते हुए अच्छा क्रिस्पी होने तक आपको भूनना है। तो हम इसको पहले भून लेते हैं, देखिए इस तरह से कंटिन्यू चलाते हुए। और एक बार इसको भूनने में कम से कम पाँच से छः मिनट का टाइम लगता है। और थोड़ी ही देर में आप देखेंगे ये क्रिस्पी होने लगता है और धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज होने लगेगा। तो हम इसको हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे। तो यहाँ देखिए ये इसका कलर काफ़ी हद तक चेंज हो गया है। अभी थोड़ा सा ही और भूनेंगे, बस ये तैयार है। और नीचे से ये जलने भी लगा है, तो इसीलिए आपको कंटिन्यू इसको चलाना होता है। तो यहाँ पर देखिए चूड़ा जो है भून चुका है, इसको हम निकाल लेते हैं। आप इस तरह से चेक भी कर सकते हैं कि ये क्रिस्पी हुआ है कि नहीं। तो अच्छे से क्रिस्पी होना चाहिए। तो अब हम इसको निकाल लेंगे और इसके बाद हम डालेंगे कढ़ाई में तेल। तो यहाँ पर मैंने सरसों तेल लिया है और एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। और इसके बाद हम डालेंगे इसमें, तो यहाँ पर लिया है मैंने थोड़े से पीनट, तो मैं ये भी डालूँगी इसमें, आप इसके बिना भी बना सकते हैं। और इसको लो फ्लेम पे दो तीन मिनट तक भून लेंगे। और दो तीन मिनट में ये भून जाता है। इसको हाई फ्लेम पे आपको नहीं भूनना है, नहीं तो ये जल जाएगा और कच्चा रह जाएगा। तो पीनट को आपको ना लो फ्लेम पे ही भूनना है। थोड़ी देर में इसका कलर भी चेंज हो जाएगा और ये भी अच्छे से देखिए भून चुका है। और ये जैसे ही भून जाता है नहीं तो फट जाता है, तो इस तरह से आपको पता चल जाएगा। तो देख सकते हैं सारे में क्रैक आ गए हैं। तो पीनट को भी हम भून करके निकाल लेंगे। और अब यहाँ पर मैंने लिया है चार पांच हरी मिर्च है, एक इंच अदरक और एक प्याज लिया है। मैंने सारी चीज़ों को बारीक काट लिया है। तो मैं यहाँ पर सारी चीज़ें काट करके ही डालूँगी, आपको काट करके ही डालना है। और इसको अब हल्का ब्राउन होने तक भून लेना है, मतलब आधा पकने तक, पूरी तरह से अभी आपको नहीं पकाना है। और जैसे ये पक जाए तो इसमें हम डाल देंगे मटर। तो ये लगभग डेढ़ सौ ग्राम मटर है और इसमें आपको हरा वाला मटर का ही इस्तेमाल करना है। अब हम मटर को भी कंटिन्यू चलाते हुए भूनेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम पे कर लेंगे। मटर को पकने तक पकाना है आपको, मतलब मटर पक जाना चाहिए, कच्चा नहीं रहना चाहिए। और थोड़ी देर में आपको चेक कर लेना है कि मटर पका कि नहीं।
तो पाँच छः मिनट में मटर भी पक जाता है अच्छे से। तो मटर उस टाइम नहीं पका था तो मैंने इसको दो तीन मिनट और भून लिया है। और अब हम करेंगे गैस के फ्लेम को लो। मटर यहाँ पर देखिए अच्छे से भून चुका है। और मटर को मीडियम फ्लेम पे भूनना है ताकि ये थोड़ा सा ना ये क्रंची भी हो जाए। तो पकाने के साथ साथ इसको ना थोड़ा क्रंच भी इसमें होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच। और ये है भुना हुआ जीरा पाउडर, ये भी हम डालेंगे इसमें, काफ़ी बढ़िया टेस्ट आता है। और सारे मसाले को हम मिक्स कर देंगे और इसके बाद हम जो चूरा है भुना हुआ वो डाल देंगे। तो मटर देखिए काफ़ी बढ़िया एकदम मसालेदार तैयार है। इसके बाद यहाँ पर हम डाल देंगे भुना हुआ चूरा और इसको मिक्स करेंगे। इसके इसी के साथ यहाँ पर पीनट भी डाल देंगे और सारी चीज़ों को काफ़ी अच्छे से मिला देंगे। और बस ये तैयार है। देखा आपने इसमें कितना कम मेहनत है और बहुत ही कम टाइम में बन जाता है। जब भी कभी आपको शाम को नाश्ते में खाना हो या फिर सुबह के टाइम में कभी भी आप बना सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे लास्ट में हरा धनिया और इसको भी मिला देंगे। बस हम गैस ऑफ़ कर देंगे, ये तैयार है। और गर्मा गर्म इसको आप चाय के साथ या फिर ऐसे ही इसको सर्व कीजिए, बहुत टेस्टी लगता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। और आप इसको एक हफ्ते तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। तो आप पहले से भी बना करके रख सकते हैं और जब भी कभी आपको खाने का मन करे तो फटाफट से इसको खाइए। तो लीजिए यहाँ पर गर्मा गर्म चूरा मटर तैयार है। I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।